Hello everyone, welcome back to my channel Pummy beauty world. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। गाइज़ आज की वीडियो हमारी nose hair cutting से रिलेटेड होने वाली है। और गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं तो आपको मेरे चैनल पर नोज़ से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी। अगर आपकी नोज़ में अनवांटेड हेयर्स हैं तो आप nose hair cutting किस तरीके से कर सकते हैं, नोज़ हेयर वैक्सिंग करने का सही तरीका क्या है, नोज़ हेयर वैक्सिंग करने के लिए मैं कौन सी वैक्स यूज़ करती हूँ, nose massage से रिलेटेड भी मैंने काफ़ी सारी वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड कर रखी हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल पर विज़िट करें। और गाइज़ अगर आपको मेरे चैनल की वीडियो यूज़फुल, इंटरेस्टिंग या नॉलेजफुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। गाइस nose hair cutting करने के लिए सबसे पहले आपने टॉर्च जला लेनी है फ़ोन की, या फिर आप कोई अदर टॉर्च भी यूज़ कर सकते हैं ताकि प्रॉपर तरीके से आपको नोज़ के हेयर विजिबल हो सकें। फिर नोज़ को होल्ड करते हुए आपने सीज़र का यूज़ करते हुए नोज़ के हेयर कट करने हैं। गाइज़ अगर आपकी नोज़ में कम हेयर्स हैं, आपको लगता है कि ज़्यादा हेयर्स नहीं है, तो आप nose hair cutting करवा सकते हैं। पर अगर आपकी नोज़ में काफ़ी सारे हेयर्स हैं, वह नोज़ के बाहर भी निकल निकले रहते हैं और पूरी नोज़ फुल भरी हुई है और वह आपको हेयर पसंद नहीं है, तो nose hair cutting से वह प्रॉपर तरीके से रिमूव नहीं होंगे। उसके लिए आपको नोज़ हेयर वैक्सिंग करवानी पड़ेगी। और पहले आप हल्के फुल्के हेयर कट करवा लें, then waxing करवा लें, तब भी ईज़िली वैक्स हो जाती है। और मेरे चैनल पर नोज़ हेयर वैक्सिंग से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं, तो आप उन वीडियोस को देख के भी नोज़ हेयर वैक्सिंग का प्रोसीजर सीख सकते हैं। और गाइज़ ये जो मेरी क्लाइंट है, इन्होंने केवल nose hair cutting ही करवानी थी क्योंकि नोज़ हेयर वैक्सिंग नहीं करवाना चाहती थी ये क्लाइंट, तो ऐसे में हमने इनकी केवल nose hair cutting ही की है। क्योंकि अगर क्लाइंट हमें बोल रहा है कि आपने केवल nose hair cutting ही करनी है तो हम nose hair cutting ही करेंगे। गाइज nose hair cutting करने के लिए आपने सीज़र का यूज़ करना है। पहले मैं बारीक सीज़र का यूज़ करती थी जो पतली सी होती है, पर कई बार क्या होता था वह सीज़र क्लाइंट की स्किन पर लग जाती है, तो ऐसे में आप थोड़ी मोटे वाली सीज़र का यूज़ करें, उससे ईज़िली हेयर कट भी हो जाते हैं और क्लाइंट की स्किन पर लगने के चांसेस भी कम होते हैं। और जब आप सीज़र का यूज़ करते हैं तो आपने ध्यान देना है सीज़र को क्लाइंट की स्किन के ज़्यादा पास नहीं ले जाना, क्योंकि उससे भी क्लाइंट की स्किन में कट लगने का डर रहता है। गाइज़ अगर आपके क्लाइंट ने नोज़ पिन वगैरह पहन रखी है तो आपने उसे होल्ड करके ही अच्छे तरीके से nose hair cutting करनी है। पर अगर आप नोज़ हेयर वैक्सिंग कर रहे हैं तो ऐसे में भी आपने प्रॉपर ध्यान देना है, क्योंकि जब हम नोज़ हेयर वैक्सिंग करते हैं तो हम स्टिक को बाहर की साइड पुल करते हैं, तो ऐसे में अगर आपके क्लाइंट ने कोई नोज़ पिन या फिर ये रिंग टाइप में पहन रखी है तो आप उसे पहले अच्छे से होल्ड करेंगे, तभी तभी आपने स्टिक को बाहर की साइड पुल करना है, अदरवाइज़ क्लाइंट की स्किन में चोट लग सकती है, स्किन चिर सकती है। तो ऐसे में आपने ध्यान देना है कि आपने नोज़ पिन को या तो रिमूव कर लेना है, अगर रिमूव नहीं करते तो आपने उसे अच्छे से होल्ड करने के बाद ही वैक्सिंग स्टिक को बाहर की साइड पुल करना है। तो देखिए बातें करते करते मेरे क्लाइंट की nose hair cutting का प्रोसीजर कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye, thanks for joining, thank you so much.